स्वच भारत मिशन के तहट नदी नालों को साफ रखने का बीड़ा भले ही राजे सरकार ने उठाया हो लेकिन नदी कितनी साफ हुई है इसका जाइजा समय साक्षे के टीम ने दहरदून राजीव नगर नई बस्ती में जाकर खुद लिया हालत आप तस्वीरों में देख सकते हैं जहां लोग रिस्पना नदी के पास नरक जैसा जीवन या अपन करने को मजबूर है साफ सभाई अभ्यान को लेकर के इस वक्त समय साक्षे की टीम पहुची है बल्भी रोड की नई बस्ती में देरादून के यहां पर हमारे साथ कुछ लोग बाचीत करने के लिए जो एक नदीन के सामने से बैती है रिस्पना और इसमें पूरी तरह से गंदगी आपको नजर आ रही होगी कि जिस तरह से आप देख भी सकते हैं कि इसमें बच्चे भी खेल रहे हैं और यहां पर मवेसियों के साथ- आप मिर्त जो जानवरों के शब है वो भी पड़े मिले हैं काफी गंदगी नदीम हैं और इसके साथ-साथ ही हमारे साथ यहां पर बात करने के लिए इस इलाके की कुछ महिलाएं हैं उनसे जानते हैं कि क्या कुछ यहां पर दिकत्ते हैं को करनी पड़ती हैं क्या नाम है नितु मगवाना नितु जिस तरह से आपके मुहले में हम लोग आए हैं समय शाक्षे की टीम आई हैं आप देख रहेंगा कि पूरी नदी में गंदगी और इस बद्वू में आप लोग कैसे यहां पर जीवन यापन करते हैं बहुत दिक्कत है जो गंदगी आती हो साफ करना आते हैं साफ रहने चाहिए नदी नाई इसको लेकर के मुख्यमंतरी जी ने भी इसमें काफी प्रयास किया तकि नदी को साफ करेंगे तो उसके बाद कोई आया है आप देखने के लिए तो कोई निया आए ऐसा इधर तो आपको क्या लगता है नदी साफ होई है या नहीं नदी साफ होनी ची होँ भी अभी कितनी गंदगी है या तो सभी दिक्कते पानी या तोट जाता है पूर refract पहर जाताए फिर हमें किरायं पर दो दर भागना पड़ता है मतलब यह जाएकोर केंसरकार और राज्यसरकार नदी को साफ वनाने के लिए बीड़ा उठा रही है और करोड़ों पे खर्च करें तो इसकी बानगी देरादून के राजीब नगर में देखने को मिल रही है जहां नदी में गंदगी का अंबार लगा हुआ यही नहीं बलकि यहां के इस्तानिय जो लोग है उनके बच्चे भी इस नदी में खेल रहे हैं इस साफ जाहिर होता है कि आने वाला वो दिन दूर नहीं अभी तो लोग सिर्फ करोना के संकर्मन से ही खौप में थे लेकिन आन